टॉप्स टेकनोलोजीज जो आपको देती है ट्रेनिंग, आउट सूर्सिंग, प्लेस्मेंट सर्विसेज जहां एक लाग से भी ज्यादा स्टूडेंट्स ट्रेन हुए हैं और है प्लेस्मेंट के लिए तीन हजार से ज्यादा कंपनी टाइप्स, पचास से ज्यादा कोर्सिज और जॉब गैरेंटी एंड जॉब सेटिस्फैक्शन टॉप्स टेकनोलोजीज तो अगर आप आईटी में फ्यूचरिस्टिक एंड टॉप्स टेकनोलोजीज केन हेल्प यू यहां पर हम डेटा साइन्स, डेटा एनलेटिक्स एंड मशीन लर्निंग जैसे कोर्स करवाते हैं जो फ्यूचर है एंड यह जरूरी नहीं है कि आपका बैग्राउंड आईटी का ही होना चाहिए अगर आपको एक डेटा साइन्टिस्ट, डेटा एनलिस्ट या मशीन लर्निंग एंजीनियर बनना है तो कोई भी बैग्राउंड का परसन यह स्किल हासल कर सकता है और अपना करियर बना सकता है तो यह सब करियर इतने डेमांड में क्यों है और इतनी सारी कंपनीज इस प्रोफाइल के लिए इतना हाई पे क्यों करती है It's all because of data सो आप सभी ने यह डेटा वर्ड तो सुना ही होगा तो यह डेटा क्या है तो यह डेटा कुछ भी हो सकता है ये कोई signal हो सकता है, कोई written information हो सकती है या कुछ भी. अगर कोई दो इनसान phone पे या कहीं भी बात कर रहे हैं, तो वहाँ data है. आप mobile यूज़ कर रहे हो या और कोई internet based app यूज़ कर रहे हो, तो वहाँ data है. डेटा कुछ भी हो सकता है और कहीं भी हो सकता है. अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं ये इतना data डेटा क्यों कर रहा हूँ और क्या कर रहा हूँ. ये data कई बड़ी बड़ी companies का business करने का source है, जैसे के Amazon, Flipkart, Google, Facebook and many such big companies. पर कैसे? तो यहाँ जबी भी आप उन companies की app चलाते हो, तो वो basically क्या करते हैं? कि वो आपका उस app के साथ जो interaction है, वो observe करते हैं, और वो देखते हैं कि आपकी अभी क्या need है? आपने अभी क्या खरीदा? आपको किस तरह की item खरीदना अच्छा लगता है? और उस information का इस्तमाल करके वो अपना business grow कर सकते हैं, तो वो directly पता नहीं लगा सकते कि चलो, आपका मैंने ये data देखा, तो अब इसे इस्तमाल करके मेरे business को मैं grow करूंगा? उसके लिए उस data को understand कर सके ऐसे professional person की need होती है, और उन professional person को कहते हैं data analyst और say data scientist. So, अगर मैं बात करूं data related profile के career की, तो आप समझ लीजिए कि जिस company या field में data होगा, उन सारी companies में एक data person की जरूरत रहेगी. और data related profile के career में बहुत सारे job role हो सकते हैं, like data scientist, data analyst, data engineer. And remember, जब तलक हम data produce करते रहेंगे, तब तक एक data को understand करने वाले person की need रहेगी. So, यहाँ आपको सारे concept clear किये जाएंगे, जैसे की statistics, Python, SQL, Advanced Excel, Probability, Machine Learning, Business Intelligence Tools like Tableau and many more, जिसकी मदद से आप अपनी data journey start कर सकते हैं. और कई बार हम एक data scientist and data analyst के बीच में confused हो जाते हैं. आप कह सकते हो कि data analysis is a one sub field of data science. And if you become data analyst, आपके पास opportunity रहेगी कि आप अपनी profile को upgrade कर सकते हो for data scientist. And अगर मैं बात करूं Machine Learning Engineer की, तो यहां आप सबने Artificial Intelligence के बारे में तो सुना ही होगा. And जैसे हम automation की बात करें, तो first option आता है Artificial Intelligence. And AI हर जगह पे अभी यूज हो रहा है, जैसे के at security for face recognition, at agriculture for better crop disease prediction, at automobile for self driving car, at medical for automatic body disease detection and many more sectors. And यहां पे अगर कोई AI की skills get करना चाहता है, तो उसे पहले Machine Learning तो सीखना ही होगा. क्योंकि Machine Learning एक वे है जिसकी मदद से आप AI को achieve कर सकते हो. And remember, AI is the future, and many countries and companies are investing more and more in this field. Because AI human के living standard को और उपर ले जा सकता है, industry में automation को नई दिशा दे सकता है, and much more. So, अगर आप अपने करियर को और futuristic बनाना चाहते हो, तो जल्दी से विजट करो Tops Technologies, जहां आपको पूरा guidance दिया जाएगा. अगर आप proper skill acquire करते हो, तो आपको बहुत सारी Companies मिलेगी. Truly speaking, there is no one name of the company. ऐसा समझ लीजिए कि जो जो कमपनी में data use होता है, या खुद produce करती है, वो सारी Companies में आपको job मिल सकती है. ऐसा नहीं है कि आपको proper IT कमपनी ही मिलेगी. But still, some of the companies are Amazon, Google, Bloomberg, Flipkart, Paytm and many more top companies. So guys, wait मत करो, स्टार्ट करो अपना करियर Tops Technologies के साथ.